So very good morning, आज अपना जो लिक्चर है वो रहने वाला है ATP and LEP cycle What is the ATP cycle and ADP cycle? तो देखे, ATP, ADP cycle पढ़ने से पहले थोड़ा सापन देख लेते हैं कि देखे नाम सी पता चल रहे हैं वैसे तो ATP, ADP cycle मतलब ATP से ADP का formation होगा, ADP से ATP का formation मतलब ATP से ADP, ADP से ATP ये एक cycle के रूप में वेरी करता रहेगा ये cycle इसलिए इसको क्या बोलते हैं? ATP, ADP cycle बोलते हैं अब ये cycle कैसे चलता है? इसको अपन डिटेल में पढ़ेंगे तो सबसे पहले देख लेते हैं ATP and ADP की full form क्या है? ये चीज भी तो अपन को पता हो नोची है ना? तो देखिए ATP, ADENOCINE TRIPHOSPHET, ATP की full form की बात करें तो ADENOCINE TRIPHOSPHET ADENOCINE TRIPHOSPHET क्या होगी? ATP की full form होगी ADP की बात करें तो ADENOCINE DIPHOSPHET क्या हो गया? ADENOCINE DIPHOSPHET अब देखिए ADENOCINE ये नाम आपने सुना होगा जरूर सुना होगा जब अपन DNA के बारे में पढ़ता हैं, DNA की structure हो गया रहा को डिटेल में पढ़ता हैं तो देखिए, जब अपन बात करते हैं, ADENOCINE ADENOCINE अड जो, RIVOS ADENOCINE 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 होंगे तीन क्या होंगे fospe covariate के सम्वों तो इसको क्या गोल सिसे बात करें कि ATP की structure कैसे होती है ADP के structure कैसे होगी तो चलिए structure की बात करें देखी ATP की ADP की structure है उसमें बात करें तो जब सबसे पहले अपन और और स्टनीन People в iise च बनाते हैं तो राइबोस यह क्या बनगी राइबोसुगर बनगी क्या बनगी राइबोसुगर इसके बाद में यह अपने बात करें एडिनीन की एडिनीन की इस्ट्रेक्चर की बात करें तो यह इस्ट्रेक्चर किसकी होगी भई एडिनीन यह इस्ट्रेक्चर किसकी होगी एडिनीन की इस्ट्रेक्चर हो diphosphate, एक phosphate समोगे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो यहां तक कि structure किसकी होगी, ADP, किसकी structure होगी, ADP, तो आपको structure पता चल गी, ADP में क्या होगा, तीन phosphate समोगे, साथ में क्या होगा, ribose and क्या होगा, एडिनीन जुड़ा हुआ रहेगा और ADP के अंदर ती दो क्या होगे फॉस्पेड सम्हों होगे राइबोस और एडिनीन जुड़ा रहेगा ये थी ADP and ADP के इस्टेक्शन अब देखिए जो ADP होती है जैसे example के रूप में अपन समझें तो हर देश की अलग-अलग केरेंसी होती है आप सबको बता होगी इंडिया की अलग केरेंसी है अदर अपने स्टेट के बात करें यूएस की अलग केरेंसी होती है ऐसे ही हर कंट्री की अलग-अलग केरेंसी होती है वैसी इंडिया की केरेंसी रुपई आ है तो ठीक वैसे ही जो अपने सेल होती है अपने सरीर की जो सेल होती है उसकी भी एक केरंसी होती है उसे केरंसी को क्या बोलते है एटीपी तो याद रखियेगा सेल की केरंसी क्या होती है एटीपी होती है और एटीपी क्या होती है एटीपी क्या होती है एटीपी क्या होती है ए अब कैसे हैं अपने इसकी बात कर लेते हैं कि अब बात ATP से कैसे ATP बनेगी और ADP से कैसे ATP बनेगी तो देखिए मान लीजिए अपने सरीर के अंदर एकड़म अच्छे से ATP है अब मान लीजिए आपने बहुत ज्यादा वरकाउट कर लिया है अब अपने सरीर को क्या है एनरजी की रिकॉरमेंट है बहुत ज्यादा काम अपने कर लिया है कि जितनी अपनी कैपिसिटी थी उससे भी ज्यादा अपने वरकाउट कर लिया है तो क्या होगा जब ATP होगी अपनी अब इसमें क्या होगा? Hydrolysis की process के थूअ क्या होगा? Hydrolysis होगा ATP में और तो ATP किसमें convert हो जाएगी? ADP के अंदर तो यहां से क्या होगा? एक तो phosphate समों क्या हो जाएगा? Breakdown हो जाएगा? फोस्पेट समों क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा, तो क्या होगा, फोस्पेट समों बाहर निकला, इसको क्या बोलेंगे, इन और्गेनिक फोस्पेट हो गया, और फोस्पेट के साथ में एनरजी भी क्या होगी, रिलीज होगी, कहां से रिल प्रकाउट कर लेते हैं, थोड़ा सा हाड काम कर लेते हैं, तो जो जितने जाया सरीड में एनर्जी थी, उससे ज्यादा अपनको एनर्जी थी है, तो ATP किसमें convert हो जाती है, ATP के अंदर, एक फोस्पेड समों निकल जाता है, उस वात में, जो एनर्जी होती है, वो क्या हो जात थोड़ा पानी पीएंगे, जूस पीएंगे, मतलब अपन फूड खाएंगे, तो क्या होगा? यह का फोस्पेट, इन ओर्गनिक फोस्पेट क्या होगा? एड हो जाएगा, मतलब अपने सुरीद में क्या जा रही है? एनर्जी जा रही है, किसके रूप में? फूड के रूप में एनर्जी क्या हो रही है? अब यह किसके रूप हो रही है? बाई सिलूलर रेस्पाइरेशन, किसके रूप? सिलूलर रेस्पाइरेशन, यह आपन बोल ले थे हैं, ग्लाइकोलाइसिस के रूप, किसके रूप? ग्लाइकोलाइसिस के रूप, एनर्जी क्य ATP में बन जाती है, जब अपन बहुत ज्यादा रकाउट कर लेते हैं, तो ATP किसमें convert हो जाती है, ADP गरूप में, यहाँ energy release हो जाती है, और यहाँ energy अपन को मिल जाती है, यह एक cycle के रूप में पूरी की पूरी process चलती रहती है, इसी को बोलते हैं अपन ADP, ADP cycle, ATP का आपको पटा चल गया, एडिनोसीन प्लस ट्राइफोसफेट मिलके ATP बनाते हैं, एडिनीन, एडिनोसीन प्लस डाइफोसफेट मिलके क्या बना देते हैं, ADP बना देते हैं, इसकी structure भी अपने देख ली, और ADP को क्या बोलते हैं, cell की currency बोला जाते हैं, ओके, ये तो चीज मैंने आपको समझा दी, अब इसके आपको notes भी चाहिएंगे, तो notes आफ टेलिग्राम से ले सकते हैं, वहाँ से आप download कर लीजिएगा, और यहाँ आप सिरफ समझ लीजिए, तो next lecture में फिर मिलेंगे, thank you.